के साथ उनका स्वागत करें गुजरात के मुख्य मंत्री श्री भुपेंदर भाई पटेल स्थानिय सांसत स्वियार पाटिल केंद्रियम मंत्री परिशत के मेरे साथी देश की डायमंड इंडुस्ट्री के जाने माने सभी चहरे अन्य महानुभाव देवि और सज्जनो नमस्कार हूरट एटले हूरट सूरत पासे इतिहासनो अनुभाव वर्तमानमा रप्तार अने भविशनी दुरंदेशी एनुण नामसूरत निदुखाने अर्दो कल्लाग लाइट भाव वर्यवेडी दीराज एदा भाव हूर्दा जोदमार पड़े हूरे न डीचन हुदी पाणी हूरे पन भज्यानली रारी ये जवादू इटले जवादू सरत्पुन में चंडी पड़वो दुनिया की धामा पर जाए आमारो हुर्ती फुत्पास पर परिवार साथे घारी खातो है अने मोजी ये वो साइब के नाका परनू सरकल में यां आटो मार मना जया पन वीश्वागू फरे मने आचे चालिश पिस्तालिश वर्ष पहला सवराष्ट्र ना भाईयो सुरत तर बढ़या तो मारा सवराष्ट्र ना जुना मित्रों नों पूछू कि अवे तमें यह स्वराष्ट्री ने सुरत आया जो कि की उला गे है ciekी आमारा हुरत बा मैने हमारा काठी आवाड मा बार अंतर हैvoor सालिश पिसंचालीश पेला या इद्धी बात करो तुम्टकै को तो कि आमारा काठीआ वाड मा जो हामा में मोटरसा February pumps मत वो क्या तलवारू काडवानी बात था है पंगे जो सूरत मां मोटर साइकल टक्राणी हुआ है इले तरत वोलो के जोनी भाई तारी भूल जे नमारी भी भूल जे हाल ने हमें क्या आट लोग भनकते हैं साथियों आज सूरत सहर की भवेता में एक और डायमंड जुड़ गया है और डायमंड भी छोटा मोटा नहीं है बलकि यह तो दुनिया में सर्वस्रेष्ट है इस डायमंड की चमक के आगे दुनिया की बड़ी से बड़ी इमारतों की चमक फीकी पड़ रही है और अब अलब भाई लाल जी भाई पूरी नम्रता के साथ अपनी बात बता रही थे और शायद इतने बड़े मिशन की सफलता के पीछे उनकी ये नम्रता सबको साथ लेने का स्वभाव इसके लिए जितनी बढ़ाई मैं इस तीम को दूं उतनी कम है बलब भाई ने कहा कि मुझे पांची मिनिट मिला है लेकिन बलब भाई आपके साथ तो कीरन जुड़ा हुआ है और कीरन में पूरे सुर्य को समझने का सामर्थ होता है और इसलिए आपके लिए पांच मिनिट एक बहुत बड़ी शक्ति क्या परिचे बन जाती है अब दुनिया में कोई भी कहेगा डायमंड बूर्स तो सुरत का नाम साथ आएगा भारत का नाम भी आएगा सुरत डायमंड बूर्स भारतिय डिजाइन भारतिय डिजाइनर्स भारतिय मटियल और भारतिय कंसेप्ट के सामर्थ को दिखाता है यह बिल्डिंग नए भारत के नए सामर्थ और नए संकल्प का प्रतीक है मैं सुरत डायमंड बूर्स के लिए डायमंड निरिस्ट्री को सुरत को गुजरात को पूरे देश को बधाई देता हूं मुझे कुछ हिस्सा देख रहे का आउसर मिला क्योंकि मैं नहीं चाहता है कि आप लोगों को ज्यादा इंतिजार करना पड़े लेकिन मैंने कहां इनको पुराने दोस्त है तो कुछनों कुछ बताता रहता हूं मैंने कहां कि आप जो एंवायरमेंट की दुनिया के वकील है ग्रीन बिल्डिंग क्या होता है जरा बुला करके दिखाईए दूसरा मैंने कहा पूरे देश से आर्किटेक्चर और स्ट्रक्चर और एंजिनियर के जो स्टूडन्स है उनको कहिए का पाईए और स्टडी कीजिए कि बिल्डिंग की रचना आदोनिक रुप्पा कैसे होती है और मैंने यह भी कहां कि लैंड्सकेपिंग कैसे हो कि पंच तत्व की कलपना क्या होती है उसको देखने के लिए भी लैंड्सकेप की दुनिया में जो काम करते हैं उनको भी बुलाईए साथियों आज सूरत के लोगों को यहां के वापारियों कारोबारियों को दो और उपहार मिल रहे हैं आज ही सूरत एरपोर्ट के नए टर्मिनल का लोकारपण हुआ है और दूसरा बड़ा काम यह हुआ है कि अब सूरत एरपोर्ट को इंट्रनेशनल एरपोर्ट का दर्जा मिल गया है सूरतियों की बर्सो पुरा निमांग आज पूरी हुई है और मुझे याद है जब मैं पहले आता था यहां तो सूरत का एरपोर्ट कभी-कभी लगता है बस्टे से जादा अच्छा के एरपोर्ट अच्छा बस्टे से न अच्छा लगता है इतना एक जोपड़ी जैसा था आज कहां से कहां पहुँच गए यह सूरत का सामर्थ दिखाता है सूरत से दूबई की फ्लाइट आज से शुरू हो रही है बहुत जल्द होंकों के लिए भी फ्लाइट शुरू होगी गुजरात के साथ ही और आज जब यह सूरत का एरपोर्ट बना है तब गुजरात में अब तीन इंट्रनेस्टल एरपोर्ट हो गए हैं इससे डाइमंड के लावा यहां की टेक्स्टाइल इंडस्ट्री तुरिजम इंडस्ट्री एजुकेशन और स्किल सरीथ हर सेक्टर को लाब होगा मैं शांदार तर्मिनल और इंट्रनेशनल एरपोर्ट के लिए सूरत वासियों को गुजरात वासियों को बहुत-बहुत बदाई देता हूँ मेरे परिवार जरों सूरत सहर के साथ मेरा जो आत्मिय लगाव है उसको शब्दों में बया करने की जरूत नहीं है आप लोग भली भाती जानते हैं सूरत ने मुझे बहुत कुछ सिखाया है और सूरत ने सिखाया है कि जब सबका प्रयाज होता है तो हम कैसे बड़ी से बड़ी चुनोतियों का सामना कर सकते हैं सूरत की मिट्टी में ही कुछ बात है जो इसे सबसे अलग बनाती है और सूरतियों का सामर्थ उसका मुकाबला मिलना मुश्किल होता है हम सब जानते हैं कि सूरत सहर की यात्रा कितने उतार चड़ाओं से भरी रही है अंग्रेज भी यहां का वैभाव देखकर सबसे पहले सूरत आये आये थे एक जमाने में दुनिया के सबसे बड़े समुद्री जहाज सूरत में ही बना करते थे सूरत के इतिहास में अनेक बाड बड़े बड़े संकट आये लिकिन सूरतियों ने मिलकर हर एक से मुकाबला किया वो भी एक वक्त था कहते थे कि 84 देशों के शीप के जंडे यहां फैरते थे और आज यह मतुरवाई बता रहे थे कब 125 देशों के जंडे यहां फैरने वाले हैं कभी गंभीर बिमारियों में सूरत फस गया कभी तापी में बाड आई कि मैंने तो वो दोर निकड से देखा है जब भाती भाती की निराशा फैलाई गई सूरत की स्पिरिट को चुनोती दी गई लेकिन मुझे पूरा भरोसा था कि सूरत संकट से तो उभरेगा ही नए सामर्त के साथ दुनिया में अपना स्थान भी बनाएगा और आज देखिए आज ये शहर दुनिया के सबसे तेजी से आगे बढ़ते टॉप टैन शहरों में है सूरत का स्ट्रीट फूर सूरत में स्वच्चता सूरत में स्कील डवलप्मेंट का काम सब कोच शांदार होता रहा है कभी सूरत की पहचान संसीटी की थी यहां के लोगों ने अपने परिश्र में पूरी तांकत से महनत की पराकास्टा करके इसको डाइमंड सिटी बनाया सिल्क सिटी बनाया आप सभी ने और महनत की और सूरत ब्रीच सिटी मना आज लाखो लाख युवाओं के लिए सूरत ड्रिम सिटी है और अब सूरत आईटी के एक शेत्र में भी आगे बढ़ रहा है ऐसे आधुनिक होते सूरत को डाइमंड बूर्श के तौर पर इतनी बड़ी बिल्डिंग मिलना अपने आप में अइतिहासिक है साथियों आजकल आप सभी मोदी की गारंटी की चर्चा खुब सुनते होंगे हाल के दुनाव में जो चुनाव नतीजह आए उसके बाद ये चर्चा और बढ़ गई है लेकिन सूरत के लोग तो मोदी की गारंटी को बहुत पहले से जानते हैं यहां के परिश्रमी लोगों ने मोदी की गारंटी को सच्चाई में बदलते देखा है और इसी गारंटी का उदहारन ये सूरर डायमंड बूर्ज भी है मुझे आध हैं बरसों पहले आप सभी साथिक की स्तरह मुझे अपनी समस्याएं बताते थे यहां तो डायमंड के कारोबार से जुड़े कारीगरों छोटे बड़े व्यापारियों से जुड़ी लाखों लोगों की पूरी कॉमिनिटी है लेकिन उनकी बड़ी परिशानी यह थी कि छोटी छोटी बातों के लिए उन्हें दूर दूर तक जाना पड़ता था रोल डायमंड को देखने और खरीद दे के लिए अगर विदेश जाना है तो उसमें भी अर्चने आती थी सप्लाई और वेल्यू चेंज से जुड़ी समस्याएं पूरे कारोबार को प्रभावित करती थी डायमंड इंडिस्टी से जुड़े साथ ही बार बार मुझसे इन समस्याओं के समाधान की मांग करती थी इसी माहौल में 2014 में दिल्ली में वर्ल डायमंड कांफरंस हुई थी और तब ही मैंने डायमंड सेक्टर के लिए स्पेशल नोटिफाइड जोन स्थापित करने की गोश्णा की थी इसी ने सूरट डायमंड बुर्ष के सपने को साकार करने का रास्ता बनाया हमने कानून में संसोतन भी किये अब आज सूरट डायमंड बुर्ष के रूप में इंट्रनेशनल ट्रेड का एक बहुत बड़ा सेंटर यहां बनकर तयार है रो डायमंड हो पॉलिश डायमंड हो लैप गुरून डायमंड हो यहां फिर बनी मनाई ज्वैलरी आज हर प्रकार का व्यापार एक ही छत के नीचे संभव हो गया है कामगार हो कारीगर हो व्यापारी हो सब के लिए सूरट डायमंड बुर्ष बन स्टॉप सेंटर है यहां इंट्रनेशनल बैंकिंग और सुरक्षित वाल्फ की सुविदा है यहां रिटेल ज्वैलरी बिज्देश के लिए ज्वैलरी मॉल है सूरत की डायमंड रिज्जी पहले से ही आठ लाग से अधिक लोगों को रोजगार दे रही है अब सूरत डायमंड बुर्ष से भी डेड़ लाग सात्यों को रोजगार मिलने वाला है नए मैं डायमंड के व्यापार कारोबार से जुड़े आप सभी सात्यों की प्रसंसा करूंगा जिनों ने इस इनस्वी को नई उचाई देने के लिए दिन रात एक किया है चात्यों सूरत ने गुजरात को देश को बहुत कुछ दिया है लेकिन सूरत में इससे भी कहीं अधीक सामर्त है मेरे इसाबचे तो शुरुवात है हमें और आगे बढ़ना है आप सभी जालते हैं कि बीते दस वर्सों में भारत दसवे नंबर की आर्थिक ताकत से उपर उटकर दुनिया में पांचवे नंबर की आर्थिक शक्ति के रुप में उबरा है और अब मोदी ने देश को गारंटी दी है कि अपनी तीसरी पारी में भारत दुनिया की टॉप तीन एकानोमी में जरूर शामिल होगा सरकान ने आने वाले पती साल का भी टार्गेट ताय किया है फाइव ट्रिलियन डॉलर का लक्ष हो तैन ट्रिलियन डॉलर का लक्ष हो हम इन सभी पर काम कर रहे हैं हम देश के एक्सपोर्ट को भी रिकार्ड उन्चाई पर ले जाने के लिए काम कर रहे हैं है ऐसे में सूरत की और विशेश कर सूरत की डायमंड निरिस्टी की जिम्मेदारी भी अनेक गुना बढ़ गई है यहां सूरत के सभी दिगज मौझूद है शूरत सहर को भी यह टार्गेट टाय करना चाहिए कि देश के बढ़ते हुई एक्सपोर्ट में शूरत सहर की भागिदारी और कैसे बढ़े यह डायमंड सेक्टर के लिए जैम्स और ज्वेलरी सेक्टर के लिए चुनोती भी है आ अवसर भी है अभी डायमंड ज्वेलरी के एक्सपोर्ट में भारत बहुत आगे हैं शील्वर कट डायमंड और लैब्र गुरॉन डायमंड में भी हम अग्रणी हैं लेकिन अगर पूरे जैम्स वेलरी सेक्टर की बात करें तो दुनिया के टोटल एक्सपोर्ट में भारत का शेर सिर्फ साड़े तीन परसेट है कि सूरत अगर ठान ले तो बहुत ही जल्द जैम्स गैलरी एक्सपोर्ट में डबल डिजिट में आ सकते हैं और मैं आपको गारंटी देता हूं आपके हर प्रयास में सरकार आपके साथ खड़ी है कि हमने तो पहले से ही इस सेक्टर को एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए फोकस एरिया के रुप में चुना है पेटेंटेट डिजाइन को प्रोशान देना हो एक्सपोर्ट प्रोडक्स को डावर्सिफाई करना हो दूसरे देशों के साथ मिलकर बहतर तक्रिक की खोज करना हो लेब ग्रोन या ग्रीन डायमंड को बढ़ावा देना हो ऐसे अनेक प्रयास केंद्र सरकार कर रही है ग्रीन डायमंड को प्रोशान देने के लिए सरकार ने बजेट में भी विशेश प्रावधान किये हैं आपको इन सारे प्रयासों का जादा से जाइदा फाइदा उठाना है आज अंतराश्य स्तर पर जो माहोल आप भी अनुभू करते होंगे आप दुनिया भर में जाते हैं दुनिया के नेक देश के लोग यहां बैठे हैं आज विश्व का माहोल भारत के पक्ष में है आज पूरी दुनिया में भारत की सांख बुलंदी पर है दुनिया भर में भारत की चर्चा हो रही है मेडिन इंडिया अब एक ससक्त ब्रांड बन चुका है इसका बहुत बड़ा लाब आपके बिजनेस को मिलना तय है आपुशन उद्योग तो मिलना ता है इसलिए मैं आप सभी से कहूंगा संकल पलीजिए और इसे सिद्ध कीजिए साथियों आप सभी का सामर्त बढ़ाने के लिए सरकार सूरत शहर का भी सामर्त और बढ़ा रही है हमारी सरकार सूरत में आधुनिक इंफ्रासेक्टर के निर्मान पर विशेस बल दे रही हैं आज सूरत के पास अपना इंटरनेश्टला एरपोर्ट है आज सूरत के पास अपनी मेट्रो रेल सर्वीस है आज सूरत पॉर्ट पर कितने ही एहम प्रोड़क्स की हैंडलिंग होती है आज सूरत के पास हजीरा पॉर्ट है गहरे पानी का LNG टर्मिलर और मल्टी कार्गो पॉर्ट है सूरत लगातार अंतराश्टिय व्यापारी केंद्रों से जूड रहा है और ऐसी इंटरनेस्ट्रल कनेक्टिविटी दुनिया के बहुत कम शहरों में ही है सूरत को बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट से भी जूडा गया है यहां वेस्टरन डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर पर भी तेजी से काम चल रहा है इससे उत्तर और पुर्वी भारत तक सूरत की रेल कनेक्टिविटी ससकत होगी दिल्ली मुंबई एक्ष्प्रेस वे भी सूरत के व्यापार कारोबार को नए अवसर देने वाला है ऐसी आधुनिक कनेक्टिविटी पाने वाला सूरत एक तरह से देश का इकलोता शहर है आप सभी इसका जांदा से ज़्यादा लाब उठाईए सूरत आगे बढ़ेगा तो गुजरात आगे बढ़ेगा और गुजरात आगे बढ़ेगा तो मेरा देश आगे बढ़ेगा इसके साथ और अनेक संभावनाएं जुड़ी हुई है इतने देशों का लोगों का आना जाना एक प्रकार से एक ग्लोबल सीटी के रूप में कन्वर्ट हो रहा है लगुभारत तो मन चुका है अभी जब जी ट्वेंटी समीट हुई तो हमने कॉम्मिनिकेशन के लिए टेक्नोलोजी का भरपूर उपयोग किया ड्राइवर हिंदी जानता है उसके साथ बैटे हुए मेहमान फ्रेंच जानते हैं तो बात कैसे करेंगे तो हमने मोबाइल एप के द्वारा व्यवस्ता की क हूइ फ्रेंच बोलते थे और ड्राइवर को हिंदी में सुना जेता था ड्राइवर हिंदी बोलता था उसको फ्रेंच में सुनाय देता था मैं चाहूंगा कि हमारे इस डायमंड भुश्त में विश्व भर के लोग आने वाले हैं लेंग्वेज की दुरस्ती से कॉम्मिनिकेशन के लिए आपको जो मदद चाहिए बारत सरकार जुरूर आपको मदद करेगी और एक मोबाइल फोन, मोबाइल एप के द्वारा भाशिनी एप के द्वारा इस काम से हम सरत करेंगे मैं मुख्यमंत्री जी से भी सुझाव दूँगा कि यहां जो नर्वद उनिवर्सिटी है वे बिन बिन भाशाओं में इंटर्पिटर तयार करने के लिए कोर्सिश शुरू करें और यहां के बच्चों को ही दुनिया के अनेक भाशाओं में इंटर्पर्टेशन आए ताकि जो वे आपारी आएंगे तो इंटर्पिटर का बहुत बड़ा काम हमारी युवापीडी को मिल सकता है और ग्लोबल इसनोंती जल्द सूरत में नर्वद युनिवर्सिटी के द्वारा यार कोश और युनिवर्सिया के द्वारा mini इंटर्प्रटर के रूप मैं भी हम कोट्रेश आरम कर सकते हैं मैं एक बार फीर आप सब को सुरत डायमेंड बूर्श की और सुरत एरपोर्ट के नए टर्मिनल की बहुत बहुत बधाई देता हूँ अगले महीने वाइबरेंट गुजरात समीट भी होने जा रहा है मैं इसके लिए भी गुजरात को अगरिम शुब कामनाई देता हूँ और गुजरात का ये प्रयास देश को भी काम आ रहा है अर इतने मैं गुजरात को विशेश्वत बधाई देता हूँ आप सब इतनी बड़ी तादाद में विकास के जुत्सव का अज मनाने के लिए कट्टे हुए है तेकि कितना बड़ा परिवर्ता ना गया देश का हर व्यक्ति विकास के प्रति प्रतिबद्ध होता जा रहा है ये भारत के लिए आगे बढ़ने के सबसे बड़े सुख संकेत है बै फिर एक बार वलब भाई और उनकी पूरी टीम को रदय से बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और मुझे पता है अगर बीच में कोवीड की समस्या ना आई होती तो शायद ये काम हम और जल्दी पूरा कर देते लेकिन कोवीड के कारण कुछ कामों में रुकावट रही थी लेकिन आज ये सपन पूरा देख करके मुझे बड़ा आनंद हो रहा है मेरी तर्व से बहुत बहुत बदाई धन्यवाद आपके एतिहासिक एवं प्रेरक संबूधन के लिए प्रधान मंत्री जी हम आपके आभारी हैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद कालियों की गूंच के साथ हम सभी उनका भिवादन करें बोलो भारत मता की बादा की वन दे वन देपान अमतरच के साथ हम से